स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। सबसे पहले देखते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न को। इनमें से कौन सा शब्द शुद्ध है? ए यानी, बी वाल्मीकि, सी उज्जवल, डी द्वंद्व। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए यानी। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। आज का टॉपिक है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। पहला प्रश्न है, जो प्रमाण से सिद्ध न हो सके के लिए एक शब्द है। ए अप्रमेय, बी अप्रमाणित, सी अपरिमित, डी अनप्रमाणित। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए अप्रमेय। अगला प्रश्न है, जो छाती के बल गमन करता हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है। ए भूचर, बी उरग, सी उदरचर, डी अचल। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी उरग। अगला प्रश्न है, जिसका किसी भी तरह उल्लंघन नहीं किया जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द है। ए उल्लंघनीय, बी बी वायव्य, सी अनुल्लंघनीय, डी महाप्राज्ञ। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी अनुल्लंघनीय। अगला प्रश्न है, जो पहले कभी नहीं सुना गया वाक्यांश के लिए एक शब्द है। ए अनुश्रुति, बी स्मृति, सी अनसुना, डी अश्रुतपूर्व। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी अश्रुतपूर्व। अगला प्रश्न है, निष्फल न होने वाला कहलाता है। ए निश्चित, बी अमोघ, सी सही, डी सटीक। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी अमोघ। अगला प्रश्न है, बढ़ा चढ़ाकर कहना के लिए उपयुक्त एक शब्द होगा। ए अतिशय, बी अतिशयोक्ति, सी अतिवादी, डी अत्यंत। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी अतिशयोक्ति। अगला प्रश्न है, जिसे जीता न जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द है। ए अज्ञेय, बी अपराजेय, सी दुर्जेय या डी अजेय। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी अजेय। अगला प्रश्न है, जिसे पराजित न किया जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द है। ए अपराजेय, बी अजातशत्रु, सी धोरोदात्त, डी अजेय। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए अपराजेय। अगला प्रश्न है, जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों के लिए एक शब्द है। ए प्रपर्ण, बी अपर्णा, सी अपत, डी पत्रहीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी अपत। अगला प्रश्न है, जिसे तरने या पार जाने की इच्छा हो के लिए एक शब्द है। ए निरामिष, बी तस्कर, सी मुर्मुषु, डी तितीर्षु। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी तितीर्षु। अगला प्रश्न है, जिसे बुढ़ापा न आए के लिए एक शब्द होगा। ए अजर, बी निर्झर, सी निर्जर या डी अमर। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए अजर। अगला प्रश्न है, जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा न हो के लिए एक शब्द है। ए जितेंद्रिय, बी सर्वजीत, सी इंद्रजीत, डी अतीन्द्रिय। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी अतीन्द्रिय। अगला प्रश्न है, अन्य से संबंध न रखने वाला के लिए एक शब्द है। ए अन्यत्र, बी अन्योना संबंधी, सी अनन्य, डी अन्योन्याश्रित। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी अनन्य। अंतिम प्रश्न है, जो ढका ना हो के लिए एक शब्द है। ए अनावृष्टि, बी अनावृत्ति, सी अनावर्त, डी अनावृत। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी अनावृत। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। जिसमें धैर्य न हो के लिए एक शब्द है। ए अधीर, बी अधर, सी धरातल, डी धीरता। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।